दोस्तों, मैं Fazakkir Husain अपने चैनल में आपका इस्तकबाल करता हूं। आज मैं आपके सामने पेश करूंगा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के क्लास सिक्स के एंट्रेंस टेस्ट का सॉल्यूशन। ये सात जुलाई 2022 को पेपर हुआ है। इसमें पचासी प्रश्न आते हैं, हर प्रश्न एक नंबर का होता है और टाइम जो दिया जाता है वो दो घंटे का दिया जाता है। ये सेक्शन फर्स्ट है लैंग्वेज का, इसमें 25 प्रश्न लैंग्वेज के आते हैं और 25 प्रश्न जो है हिंदी, इंग्लिश और उर्दू के होते हैं। इसमें नौ प्रश्न उर्दू के हैं, आठ हिंदी के और नौ इंग्लिश के। तो हम पहला प्रश्न लेते हैं, ये उर्दू का है। इसमें क्या है कि लफ्ज़ बुलंद का मुतज़ाद दीजिए, बताइए। तो मुतज़ाद कहते हैं अपोजिट वर्ड यानी विलोम शब्द को। तो बुलंद का जो अपोजिट होगा वो पस्त होगा, तो सी विकल्प इसका सही है। दूसरा प्रश्न है, किताबें किस चीज़ का ख़जाना होती हैं? तो किताबें इल्म और हिकमत का ख़जाना होती हैं, तो सी विकल्प इसका भी सही है। तीसरा सवाल, गुलाब का फूल खूबसूरत है, इस जुमले में सिफत की निशानदही कीजिए। सिफत कहते हैं किसी इस्म की अच्छाई बुराई बयान करता है। तो फूल इस्म है, गुलाब का फूल, और उसकी जो खूबी बयान कर रहा है खूबसूरती, तो ये जो है लफ्ज़ सिफत है, तो खूबसूरत सिफत है, तो ये सी तीसरे विकल्प, तीसरे सवाल का भी सही विकल्प है। दर्ज ज़ैल अल्फाज में मुज़क्कर की निशानदही कीजिए, यानी मर्द, यानी जो इस लफ्ज़ों में जो पुल्लिंग है उसको देखना है। तो किताब, कुर्सी और छड़ी ये सब स्त्रीलिंग हैं यानी मुअन्निस हैं, मुज़क्कर है लिबास, तो डी विकल्प इसका सही है। ये पांचवा सवाल, बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की वालदा का क्या नाम था? बीबी फातिमा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हैं, तो उनकी वालदा का नाम पूछा तो ये हैं हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा, उनकी वालदा हैं बीबी फातिमा की, तो बी विकल्प इसका सही है। अगला सवाल, ऐसे अल्फाज जिनसे किसी काम का करना या होना ज़ाहिर हो ये फ़ेल कहलाते हैं। तो ये फ़ेल है ए विकल्प यानी पहले विकल्प में, तो पहला विकल्प इसका सही है। अखबार इस्लामिक फ्रेटर्निटी किसने जारी किया? तो ये मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली साहब ने जारी किया था, तो सी विकल्प इसका सही है।
डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी कब पैदा हुए? तो इनकी पैदाइश सन पैदाइश है 1880, तो डी विकल्प इसका सही है। नीचे लिखे हुए लफ्ज़ों में से वाहिद की पहचान कीजिए, यानी सिंगुलर, सिंगुलर में से कौन सा है वो देखना है। तो ये वज़ीर जोए से लिखा हुआ है तो ये गलत लिखा हुआ है, लिखावट इसकी गलत है। तो सही जो है वो वज़रा जो है जमा होता है, जो सिंगल होगा यानी वाहिद होगा वो होगा वज़ीर, तो डी विकल्प इसका भी सही है। तो नौ सवाल उर्दू के थे लैंग्वेज सेक्शन में, सेक्शन फर्स्ट में। अब दस से शुरू होते हैं हिंदी के। उन्नति शब्द का विलोम बताइए। तो उन्नति शब्द का विलोम अवनति होता है, तो ए विकल्प इसका सही है। समय से संबंधित क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द को कहते हैं कालवाचक क्रिया, तो बी इसका विकल्प जो है वो सही है। यह बारहवां प्रश्न, संस्कृत भाषा के जो शब्द बिना परिवर्तन के हिंदी में प्रयुक्त होते हैं वो शब्द तत्सम कहलाते हैं। कुछ बदल के प्रयुक्त होते हैं वो तद्भव कहलाते हैं। तो इसका जो सही विकल्प होगा वो सी होगा। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? तो सर्वनाम के छह भेद होते हैं, बी विकल्प इसका सही है। कॉपी का बहुवचन है, कॉपी का बहुवचन कापियां होगा, तो ए विकल्प इसका सही है। वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाए उसे क्या कहते हैं? तो उसको उद्देश्य कहते हैं, ए विकल्प इसका भी सही है। गुण शब्द का विलोम अवगुण होगा, तो सी विकल्प इसका सही है। ईदगाह कहानी के रचनाकार, तो ईदगाह जो कहानी है वो बहुत मशहूर कहानी है मुंशी प्रेमचंद की, इसकी रचनाकार मुंशी प्रेमचंद हैं, तो सी विकल्प इसका भी सही है। नौ प्रश्न उर्दू और आठ हिंदी के बाद ये इंग्लिश के क्वेश्चन है आठ। तो पहला प्रश्न है the comparative degree of the word bad. Bad की कंपैरेटिव डिग्री जो होगी वर्स होगी, तो बी विकल्प इसका सही है। They do their work, तो दे के साथ जो ऑब्जेक्ट में आएगा वो देमसेल्व्स आएगा, तो ए विकल्प इसका सही है। He gave me a flower, इन फूलों का गुच्छा, उसको हम बकेट कहेंगे, तो सी विकल्प इसका सही है। The dog bit the boy, तो ये tick the correct type of the sentence, कौन सा टाइप सेंटेंस है? तो ये सिंपल पास्ट है, तो डी विकल्प इसका सही है।
She met with an accident there, there यहाँ पर क्या है? तो देयर यहाँ एन एडवर्ब है, तो डी विकल्प इसका भी सही है। तेईसवें प्रश्न, the synonym of the word tiny, tiny का सिनोनिम होगा स्मॉल, तो डी विकल्प इसका भी सही है। The tense of the following sentence is, तो इस ये सेंटेंस दिया गया है, इसका कौन सा टेंस है? Aman is playing cricket with his friend, तो ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है, बी विकल्प इसका सही है। द टायर्ड चाइल्ड स्लेप्ट, तो ये होगा वो साउंडली होगा, बच्चा सो रहा है तो, तो ए विकल्प इसका सही है। 25 प्रश्न आपके लैंग्वेज सेक्शन थे, सेक्शन फर्स्ट है जी, सेक्शन सेकंड है, इसमें साइंस और मैथ के प्रश्न आएंगे। ये हिंदी वर्जन आपके सामने पेश कर रहे हैं। सिक्स क्लास में तीन वर्जन में आता है, इंग्लिश वर्जन, उर्दू वर्जन और हिंदी वर्जन। हम आपके सामने जो पेश कर रहे हैं वो हिंदी वर्जन है। ये छब्बीसवें प्रश्न है, फेफड़े इस तंत्र का हिस्सा है, फेफड़े श्वसन तंत्र का हिस्सा होते हैं, तो ए विकल्प इसका सही है। सत्ताईस प्रश्न में पानी में मौजूद बैक्टीरिया को निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा समाप्त किया जा सकता है? तो ये कीटाणु शोधन के द्वारा प्रा-, समाप्त किया जाता है बैक्टीरिया को, तो सी विकल्प इसका सही है। ये प्रश्न है, इसमें चारों विकल्पों में कुछ तत्व दिए गए हैं। हमारे, यह हमारे दांतों और हड्डियों को मजबूत बनाता है, तो कैल्शियम जो है हमारे दांतों और हड्डियों को मजबूत बनाता है, तो सी विकल्प इसका भी सही है। इस प्रश्न में कुछ पक्षी दिए गए हैं, वो पक्षी जिसके सिर के सामने आंखें होती हैं, तो वो ऐसा उल्लू है पक्षी जिसके सामने को आंखें होती हैं, तो डी विकल्प इसका सही है। भोजन का वह घटक, इसमें कुछ घटक दिए गए हैं जिसका पाचन मुंह से शुरू हो जाता है, तो ये है कार्बोहाइड्रेट, इसका पाचन मुंह से शुरू हो जाता है, तो बी विकल्प इसका सही है। समुद्री तल पर आने वाले भूकंप के कारण क्या होता है? समुद्र तल पर जब भूकंप आता है तो सुनामी आती है, सी विकल्प इसका सही है। सांस लेते समय जो गर्म हवा हम बाहर निकालते हैं उसमें ज्यादा मात्रा में क्या होता है? तो ज्यादा मात्रा में सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड होती है गैस, तो ये हमारा ए विकल्प सही है। हमारे पेट का तापमान लगभग होता है, तो हमारे पेट का तापमान जो होता है वो लगभग 30 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, डी विकल्प इसका सही है। गोलकुंडा किला कहाँ पर है? तो ये गोलकुंडा किला है, ये है तेलंगाना में, तो बी विकल्प इसका भी सही है।
सुनीता विलियम ने सबसे लंबी उड़ान का रिकॉर्ड किस वर्ष बनाया था? तो सुनीता विलियम ने जो सबसे लंबी उड़ान का जो विश्व रिकॉर्ड बनाया था वो था 2007 में। तो डी विकल्प इसका सही है। गिर जी I R राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? ये गुजरात में स्थित है। बी विकल्प इसका सही है। जीभ का कौन सा भाग कड़वा स्वाद बताता है? तो जीभ का सबसे पिछला हिस्सा जो होता है वो कड़वा स्वाद बताता है। बी विकल्प इसका भी सही है। निम्नलिखित में से कौन एक कीट भक्षी पौधा है? तो पिचर प्लांट जो है कीट भक्षी पौधा है, कीटों को खाता है, तो कीटों का भक्षण करता है, तो सी विकल्प इसका सही है। रक्त में यानी ब्लड यानी खून में हीमोग्लोबिन की कमी के कारण होगा। कौन सा जो रोग है, रोग दिए गए हैं स्कर्वी, रिकेट्स, अनिद्रा, तो ये अनीमिया रोग होगा खून की कमी के कारण, हीमोग्लोबिन की जो कमी हो जाएगी खून में तो, तो ए विकल्प इसका सही है। नील आर्मस्ट्रांग किस वर्ष में चांद पर उतरे थे? तो ये उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार चांद पर उतरे थे नील, नील आर्मस्ट्रांग, तो बी विकल्प इसका सही है। बास्केटबॉल टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो बास्केटबॉल टीम में खिलाड़ी बारह होते हैं। डी विकल्प इसका सही है। लार इसमें मदद करता है, तो लार जो है पाचन ग्रंथि है, तो लार जो है पाचन में मदद करती है, तो ए विकल्प इसका सही है। आम नमक यहाँ से प्राप्त होता है, जो हम नमक खाते हैं वो आम सादा सा नमक जो होता है वो समुद्र से प्राप्त होता है, खारे पानी से, तो डी विकल्प इसका सही है। वायुमंडल की कौन सी गैस श्वसन के लिए आवश्यक है? तो वायुमंडल में तो बहुत सारी गैसें हैं, जो हमारी श्वसन के लिए आवश्यक है वो है ऑक्सीजन, तो बी विकल्प इसका सही है। कमजोर तने वाले पौधे जो भूमि पर फैल जाते हैं विसर्पी लता कहलाते हैं, तो ए विकल्प इसका सही है। पसलियों का पिंजरा हमारे हृदय, वृक्क, पेट, यकृत इनमें से किसकी सुरक्षित रखता है? तो ये हृदय को सुरक्षित रखता है, पसलियां जो होती हैं हमारी हृदय की हिफाजत करती हैं, तो ए विकल्प इसका सही है। शरीर वर्धक भोजन कहलाते हैं, जो प्रोटीन युक्त भोजन होते हैं वो शरीर वर्धक भोजन कहलाते हैं, तो प्रोटीन है इसका सही उत्तर, तो ए विकल्प इसका सही है। अड़तालीसवां प्रश्न है, आटे और चीनी के मिश्रण को यानी किस विधि द्वारा पृथक्करण करते हैं? तो इसका पृथक्करण हम चालन विधि द्वारा करेंगे, तो चलनी द्वारा, ये ए विकल्प इसका भी सही है।
वो पदार्थ जो विद्युत धारा का प्रवाह होने देते हैं, यानी कंडक्टर जिसमें विद्युत धारा बह सकती है, वो है लोहे का टुकड़ा। बाकी चीजें इनमें विद्युत धारा नहीं बहेगी, शीशे का टुकड़ा, प्लास्टिक की छड़, लकड़ी का डंडा, तो ए विकल्प इसका भी सही है। जल वाष्प को जल में परिवर्तित करने के प्रक्रम को कहते हैं, इसको हम संघनन कहते हैं, यानी जल वाष्प जो है उसके कण संघनित होकर जल में परिवर्तित होंगे तो संघनन कहेंगे। बी विकल्प इसका सही है। जीव तंतु का उदाहरण है, तो जीव तंतु का उदाहरण ऊन है, ये भेड़ से प्राप्त होती है, जीव से प्राप्त होती है। डी विकल्प इसका सही है। अत्यधिक वर्षा के कारण ऐसा होता है, तो जी ज़्यादा वर्षा होती है तो बाढ़ आ जाती है, तो इसमें ए विकल्प सही होगा। चुंबक के कितने ध्रुव होते हैं? चुंबक के दो ध्रुव होते हैं, साउथ साउथ और नॉर्थ, तो ये हो गए एस एन एस एन, तो ए विकल्प इसका सही है। साइकिल के पहिए की गति होती है, तो ये आवर्ती गति होती है, तो बी विकल्प इसका सही है। पचपनवा प्रश्न है, इसकी मदद से मछली जल में चलती है। मछली जो है जल में किसकी मदद से चलती है? तो शल्क यानी स्केल्स की मदद से मछली जल में चलती है यानी तैरती है, तो सी विकल्प इसका सही है। पचपन तक थे विज्ञान के प्रश्न, अब ये छप्पन से शुरू होते हैं गणित के। एक संख्या जो नौ से विभाज्य है वो इससे भी यानी किससे और विभाजित होगी, जो नौ से विभाज्य है तो वो तीन से भी विभाज्य होगी, ये बात हमारी सही है, तो ये तीन यहाँ आ गया खाली जगह में, तो बी विकल्प इसका सही है। यदि किसी संख्या का दो परसेंट चार है तो उस संख्या का चार परसेंट क्या है? कोई संख्या है, इसको हम x मान लेते हैं, इसका दो परसेंट है हमारा चार, तो ये x बराबर आ जाएगा चार गुणा सौ बटे दो, सौ गुणा में पहुंच जाएंगे, बटे में है दो बटे में आ जाएंगे, तो दो दूनी चार, जो x आ जाएगी वो आ जाएगी सौ दूनी दो सौ। अब ये संख्या हमारी आ गई है, अब इसका चार परसेंट कितना होगा, यही हमारा उत्तर निकल आएगा। तो ये हो जाएगा दो चक आठ, यानी कोई संख्या ऐसी है जिसका दो परसेंट चार है तो उसका चार परसेंट जो है वो आठ होगा, तो आठ है हमारा डी विकल्प में, तो डी विकल्प इसका सही है। एक वर्ग क्षेत्र की परिधि छियानवे मीटर है, इसकी भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। यानी एक वर्ग क्षेत्र है, यानी ऐसा क्षेत्र है, ऐसी आकृति है जो वर्ग है, तो इस वर्ग की परिधि यानी इस ये चारों भुजाएँ, इनका योग जो है वो छियानवे है। परिधि यानी परिमाप, इसको हम अगर इसकी एक भुजा ये मान लेते हैं तो ये चारों हो जाएँगी, ये सब बराबर होंगे। वर्ग ऐसी ऐसी आकृति होगी जिसकी चारों भुजाएँ बराबर हों और प्रत्येक आंतरिक कोण नब्बे अंश का हो, तो ये हो जाएगी ए, ये भी ए, ये भी ए, ये भी ए, चार ए के बराबर हो जाएगी। तो उसकी भुजा निकालना है, भुजा की लंबाई कितनी होगी, तो इसको चार भागों में बांट देंगे तो वही एक भुजा की लंबाई आ जाएगी। तो ए है एक भुजा की लंबाई, इसको चार भागों में बांट देंगे, छियानवे को चार दूनी आठ, चार चौक सोलह, तो ये आ जाएगी हमारी चौबीस मीटर। चौबीस मीटर हमारे सी विकल्प में है, तो सी विकल्प इसका सही है। समग्र संख्या में से अधिक कारक हैं। समग्र संख्या यानी कंपोजिट नंबर यानी भाज्य संख्या, कोई भाज्य संख्या है उसके दो से अधिक कारक होंगे, क्योंकि जिसके सिर्फ दो कारक होते हैं वो हमारी अभाज्य संख्या कहलाती है। तो बी विकल्प इसका सही है। ये प्रश्न साठवां है। दो नंबरों का उत्पाद यानी the product of two numbers, ये है निन्यानवे लाख नवासी हजार एक और उनमें से एक नौ सौ निन्यानवे है, तो दूसरी संख्या क्या होगी? दो संख्याओं का प्रोडक्ट है यानी गुणनफल है निन्यानवे हजार निन्यानवे लाख नवासी हजार एक। दो संख्याएँ हैं इनमें, एक संख्या और दूसरी संख्या, दोनों का गुणा हो रहा है, तो उनमें से एक संख्या दी गई है हमारी नौ सौ निन्यानवे, तो एक संख्या तो हमारी नौ सौ निन्यानवे हो गई। दूसरी संख्या निकालना है यानी सेकंड नंबर एंड टू, तो इसको हम इधर भाग में इसको इधर ले जाएँगे मल्टी यानी डिवाइड में, तो एन टू आ जाए यानी दूसरा नंबर आ जाएगा निन्यानवे लाख नवासी हजार एक में नौ सौ निन्यानवे का भाग दे देंगे। अब जो भी हमारा आंसर आएगा वही हमारी दूसरी संख्या होगी। तो इसका हम भाग दे दें, कितनी बार जाएगा, इसमें नौ बार जा रहा है, नौ में इक्यासी आठ नवासी, फिर नौ में इक्यासी आठ नवासी, अब इसमें हमने आठ बच गए, यहाँ से आठ हैं, ये नौ बच जाएंगे, और यहाँ भी आठ हैं, नौ बच जाएंगे। तो जीरो उतार लेंगे यहाँ पर, तो ये फिर नौ बार चला जाएगा, नवासी इक्यानवे, फिर यहाँ पर नौ बचेंगे, यहाँ सत्रह में से नौ गए आठ बचे, यहाँ रह गए अठारह में से नौ गए नौ बचे, फिर जीरो को उतार लेंगे और फिर ये नौ बार बस में भाग चला जाएगा। तो यहाँ से नौ बच गए, यहाँ रह गए अट्ठारह में से नौ गए नौ बचे, रह गए सत्रह, सत्रह में से नौ गए आठ बच गए। यहाँ से हम एक को उतार लेंगे और फिर ये हमारा ये नौ बार भाग चला जाएगा, नौ नौ इक्यासी, नौ नौ इक्यासी। तो ये जो हमारा उत्तर आया है, भागफल आया है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, यही हमारी दूसरी संख्या होगी। तो ये है बी विकल्प में नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, तो बी विकल्प इसका सही है। अगला प्रश्न घटाएं चार मीटर आठ मिलीमीटर, यानी एम एम है तो ये मिलीमीटर होगा, इसको नौ मीटर छः सेंटीमीटर में से घटाना है। तो इसको हम घटाएंगे, नौ मीटर और छः सेंटीमीटर है, और यहाँ पर घटाना है चार मीटर आठ मिलीमीटर। तो ये मीटर में से तो मीटर हम घटा सकते हैं सीधा सीधा, ये बचेगा पाँच मीटर। अब यहाँ पर ऊपर सेंटीमीटर है, नीचे मिलीमीटर है, तो फिर इसको हम पहले मिलीमीटर में बदल दें। तो एक सेमी में दस मिलीमीटर होते हैं, तो छः सेमी में साठ मिलीमीटर हो गए, तो ये छः सेंटीमीटर हो गया साठ मिलीमीटर। इसमें से आठ मिलीमीटर घटा सकते हैं, सेम इकाई में से सेम इकाई ही घटा सकते हैं, तो ये आ जाएगा बावन मिलीमीटर। अब जो शेष बच रहा है पाँच मीटर और बावन मिलीमीटर, यानी एम एम। पाँच मीटर और बावन सेंटीमीटर दिया है, ये नहीं हुआ। इस विकल्प में बी में है पाँच मीटर बावन मिलीमीटर एम एम, तो बी विकल्प इसका भी सही है। घन का आयतन है, इसमें जो है सूत्र दिए गए हैं। घन का आयतन होता है भुजा गुणा भुजा गुणा भुजा, क्योंकि घन की तीनों भुजाएं बराबर होती है, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, और लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सारी ही बराबर है, तो भुजा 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 तीन जगह लिख देंगे, तो यही हमारा घन का आयतन हो जाएगा। तो डी विकल्प इसका सही है। इस प्रश्न में नब्बे, एक सौ आठ, एक सौ चवालीस का लासा निकालना है। तो लासा निकालना की भाग विधि है ये।
तो इसको हम डिवाइड करेंगे, दो से डिवाइड हो रहा है सारा का सारा, ये पैंतालीस हो गया, ये दो पंजे दस छः आठ, और ये हो गया दो छः दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार। अब दो से ये तो विभाजित नहीं होगा, ये विभाजित हो जाएंगे, दो से विभाजित करेंगे, इसको ऐसे लिख देंगे, ये हो जाएगा सत्ताईस दूनी चौवन होते हैं, ये छत्तीस दूनी बहत्तर। अब ये और ये विभाजित नहीं होंगे, दो से ये विभाजित हो जाएगा। जब तक दो से एक विभाजित हो रहा है तो उसे विभाजित कर देंगे, बाकी के वैसे ही उतारते रहेंगे। पैंतालीस ऐसी आ जाएगा, सत्ताईस ऐसी आ गया और ये नौ। अब ये तीनों में से कोई भी दो से विभाजित नहीं हो रहा है, तो अब देखते हैं तीन से विभाजित हो रहा है। तीन एकम तीन, तीन पंचे पंद्रह, तीन एकम सत्ताईस, तीन तिरका नौ, तीन से फिर हो जाता है तीन पंचे पंद्रह, तीन तिरका नौ, तीन एकम तीन, और तीन से फिर हो जाएगा पाँच से उतार लेंगे। अब पाँच से कर देंगे तो ये आ जाएगा एक एक एक। जब तक एक एक ना आ जाता तब तक भाग देते रहते हैं। अब हम इनका सबका गुणा कर लें तो पाँच तिया पंद्रह, तिया पैंतालीस और तिया एक सौ पैंतीस। अब एक सौ पैंतीस दूनी दो सौ सत्तर हो जाएगा, दो सौ सत्तर दूनी पाँच सौ चालीस, पाँच सौ चालीस का हो जाएगा एक हज़ार अस्सी और एक हज़ार अस्सी दूनी हो जाएगा दो हज़ार एक सौ साठ। तो ये आ जाएगा दो हज़ार एक सौ साठ इसका लासा। तो इसका लासा आ गया है दो हज़ार एक सौ साठ, सी विकल्प इसका सही है। जिस मूल्य पर किसी लेख को बेचा जाता है उससे उस लेख का विक्रय मूल्य कहते हैं, तो ए विकल्प इसका सही है। ये पैंसठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो ये है नौ हज़ार बीस, एक का भाग दें नौ हज़ार बीस आ जाएगा, ये कथन सही है। नौ हज़ार बीस, नौ हज़ार बीस से हम डिवाइड करें तो ये एक आ जाएगा, ये भी सही है कथन। इसमें दिया गया है जीरो में भाग दें नौ हज़ार बीस का तो जीरो आ जाएगा, ये भी सही है। अब यहाँ दिया गया है जीरो में नौ हज़ार बीस का भाग दें नौ हज़ार बीस आएगा, ये गलत है क्योंकि ये शून्य आएगा यहाँ पर, तो यही गलत कथन है। डी विकल्प इसका सही है। सात अंकों की सबसे छोटी संख्या है, तो सात अंकों की हम सबसे छोटी संख्या लिखते हैं। एक अंक तो ये हो गया, छह जीरो बना देंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। अब इसको पढ़ेंगे इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, तो ये जो आ गई है वो दस लाख आई है। तो दस लाख इसमें है एक लाख दस करोड़ एक करोड़ एक मिलियन, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, तो यही होगा एक मिलियन। इसको मिलियन में पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे? इकाई ढाई सैकड़ा अब ये हज़ार, एक हज़ार, दस हज़ार, सौ हज़ार, मिलियन, तो ये एक मिलियन हो जाएगा। तो ये जो बी विकल्प में एक मिलियन दिया है यही सही होगा, यानी दस लाख का एक मिलियन होता है। ये प्रश्न है एक ट्रिलियन कहते हैं, एक ट्रिलियन में कितने मिलियन या बिलियन होते हैं वो हम देखेंगे। तो एक हजार बिलियन को हम एक ट्रिलियन कहते हैं, तो डी विकल्प इसका सही है। ये प्रश्न है चार लाख पचानवे हजार तीन सौ इक्कीस में क्या जोड़ें कि योगफल तैतालीस लाख नौ हजार दो सौ तेईस हो जाए। तो इस ये तो एक सी चीज़ है, इसमें और क्या जोड़ें कि ये हो जाए, यानी ये दो चीज़ें हो जाएं। तो वो चीज़ कौन सी, इसमें दो चीज़ें मौजूद हैं, एक ये और एक वो जो हमें जोड़नी है। तो फिर इसमें वो चीज़ निकालना है जो इसमें हमें जोड़नी है, जोड़ी गई है, ताकि ये जोड़ आ गया है, ये योगफल आ गया है दो संख्याओं का, जिसमें एक संख्या तो ये दी गई है, दूसरी क्या जोड़ा गया था। तो इस संख्या को निकाल लें तो वो संख्या आ जाएगी जो इसमें जोड़ी गई थी। तो इकाई के नीचे इकाई रखेंगे, एक दो तीन, दस सैकड़े नीचे सैकड़ा, ये पचानवे हज़ार है तो पचानवे हज़ार हज़ार के नीचे रखेंगे और ये है चार लाख। अब इसमें से ये निकाल देंगे तो वो संख्या आएगी जो हमें जोड़नी है इसमें, ताकि ये योगफल प्राप्त हो जाए। यहाँ से घटा दिया है, दो बच गए हैं, यहाँ से जीरो में जीरो गया, यहाँ दो हैं, दो में से तीन ही घटेंगे, ढाई ले लेंगे, बारह में से तीन घटाएंगे नौ बच जाएंगे, यहाँ आठ बचे हैं, आठ में से पाँच के तीन बचे हैं, यहाँ कुछ नहीं है, जीरो है, दस ढाई लेंगे तो दस में से नौ घटाएंगे एक बचेगा, यहाँ रह जाएंगे दो, इस दस ले लेंगे बारह, बारह में चार घटाएंगे आठ बचेंगे, यहाँ रह जाएगा तीन। तो ये है अड़तीस लाख तेरह हज़ार नौ सौ दो। ये संख्या इसमें जोड़ दें तो ये हमें मिल जाएगा, यानी योगफल प्राप्त हो जाएगा। तो ये अड़तीस हैं हमारे इसमें बी विकल्प में, अड़तीस लाख तेरह हजार नौ सौ दो बी विकल्प इसका सही है। अगले प्रश्न में क्या है कि दो संख्याओं का गुणनफल दिया गया है, यदि इनका मासापा बारह हो तो लासापा कितना होगा। ये हमारा लासा और मासा का संबंध है उन संख्याओं के गुणनफल से। दो संख्याएं दी गई हैं जिनका लासा मालूम है, मासा मालूम है, उनका गुणा कर दें तो उन संख्याओं के गुणनफल के बराबर आ जाएगा। तो ये गुणनफल है दो संख्याओं का, ए मान लिया और दूसरी बी मान लिया। तो एक लासा एक मासा और दो संख्याएं ए और बी, इन एक दो तीन चार चीजें हो गई हैं। तो इन चारों में एक चीज ना मालूम हो, तीन मालूम हो, तो तीसरी चीज हम इस संबंध से प्राप्त कर सकते हैं। तो दो चीजें मालूम है, गुणनफल मालूम है, ये ये है आठ सौ चौंसठ अब इसमें मा सा मालूम है, ये है बारह। ला सा पा नहीं मालूम है तो हम इसकी संबंध की सहायता से निकाल सकते हैं। तो ये बारह इसमें गुणा में है, इधर पहुंचा देंगे तो ला सा पा जो है वो आ जाएगा हमारा आठ सौ चौसठ बटे बारह। बारह से हम डिवाइड करेंगे, बारह सत्ते चौरासी, दो बच्चे चौबीस हो जाएंगे, बारह दूनी चौबीस, यानी ये जो लासा आया है वो बहत्तर आया है। बहत्तर है हमारा पहले विकल्प में, पहला विकल्प ही इसका सही है। एक किलोग्राम आम की कीमत रुपये पंद्रह सही तीन बटे पाँच है, तो पच्चीस किलोग्राम आम की कीमत होगी। प्रश्न में एक किलोग्राम कीम-, आम की कीमत दी गई है, यानी एक किलोग्राम आम की कीमत हमें मालूम है, वो है पंद्रह सही तीन बटे पाँच। ये हमारी मिश्र भिन्न में है, इसको हम शुद्ध भिन्न में बदलें तो पंद्रह का गुणा कर देंगे पाँच है, पंद्रह पंजे पचहत्तर और तीन जोड़ देंगे, ये हो जाएगा अठहत्तर बटे पाँच। ये हमें एक किलो की मालूम है, एक से अधिक का निकालना हो तो जितने का निकालना हो उतने का ही हम गुणा कर देते हैं। पाँच अठहत्तर बटे पाँच एक किलोग्राम के मूल्य है, पच्चीस का निकालना है तो पच्चीस का हम मल्टीप्लाई यानी गुणा कर देंगे। तो इसको गुणा करने के लिए पाँच जो हर में है उससे ये पच्चीस डिवाइड हो रहा है, पचम पच्चीस। अब ये पाँच का मल्टीप्लाई हम अठहत्तर में कर दें तो ये पच्चीस किलोग्राम आम की कीमत आ जाएगी। पाँच अट्ठे चालीस, पाँच सत्ते पैंतीस और चार उनतालीस, ये आएगा तीन सौ नब्बे रुपये पच्चीस किलो आम की कीमत। तीन सौ नब्बे दूसरे विकल्प में है तो बी विकल्प इसका सही है। अगले प्रश्न में दशमलव की संख्याएं दी गई हैं, उनको जोड़ना है। तो इसको दशमलव की संख्याओं को जोड़ने के लिए हमको दशमलव के नीचे दशमलव लिखते चले जाएंगे। तेरह दशमलव जीरो छः है, यह चवालीस दशमलव पाँच, दशमलव के नीचे दशमलव लगेगा, उसके बाद पाँच है और उससे पहले है चवालीस। इसी तरीके से सात दशमलव दो तीन तीन है तो दशमलव लगाया दो तीन तीन और सात इससे पहले है। ये तीन ही संख्या दी गई है। अब इनको जोड़ेंगे तो जहाँ खाली है वहाँ जीरो लगा लेंगे, ये जीरो होगा, ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया। अब हमें पता चल जाएगा कि सौवें दसवां स्थान है, ये सौवां ही हजारवां स्थान है, तो ये आ जाएगा तीन, ये आ जाएगा छः तीन नौ, पाँच और दो सात, दशमलव के नीचे दशमलव आ गया है, तीन चार सात सात चौदह हो गए, हासिल एक दो और चार छः, ये आ गया चौंसठ दशमलव सात नौ तीन, चौंसठ दशमलव सात नौ तीन बी विकल्प में है तो इसका भी बी विकल्प सही है। बत्तीस पैसे कितने प्रतिशत है चार रुपए के? तो ये बत्तीस पैसे हैं, ये हैं पैसे, और ये है रुपए, तो चार रुपये का कितना प्रतिशत है, तो ये एक्स हम मान लेंगे सौ। अब ये हमारी जो इकाई है, यूनिट है, वो पैसे है, ये रुपये है, तो इस रुपये को भी हम पैसे में बदल दें या इन पैसों को रुपये में बदल दें। तो ये है चार रुपये, तो चार सौ पैसे हो जाएंगे चार रुपये के। तो एक्स बटे सौ आ गया है, ये है बत्तीस, जीरो से जीरो ये दोनों कट जाएंगे, यहाँ से चार गुणा में आ गया, चार इसके बटे में आ जाएंगे, तो एक्स बराबर आ जाएगा बत्तीस बटे चार और चार से कट जाएगा चार अट्ठे बत्तीस, तो ये आ जाएगा एक्स जो हमने मारी थी परसेंट आठ परसेंट है, आठ परसेंट है हमारे डी विकल्प में, डी विकल्प इसका सही है। एक वर्ग का परिमाप अस्सी मीटर है तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा? तो ये हमारा परिमाप है, तो परिमाप है इसका चारों भुजाओं का योग, ये है हमारा अस्सी। अब इसका क्षेत्रफल निकालना है, तो क्षेत्रफल जो होगा वर्ग का वो होगा भुजा गुणा भुजा। अब भुजा हमें निकालनी है, भुजा हमें पता नहीं है, परिमाप पता है ये। तो परिमाप होता है चारों भुजाओं का योग, इसका मतलब है हमें इस अस्सी को चार जगह बांट दें, यानी चारों बराबर होंगी, तो इसमें चार का भाग दे देंगे तो भुजा आ जाएगी। भुजा बराबर होगा अस्सी बटे चार, चार दूनी आठ, यानी बीस मीटर भुजा आ गई है। अब भुजा को भुजा से गुणा कर देंगे, बीस को बीस से, तो एक जीरो ये एक जीरो ये दो जीरो हो गए, दो का दो का गुणा काट कर देंगे, दो चार दो दूनी चार, ये आ जाएगा चार सौ वर्ग मीटर। चार सौ वर्ग मीटर हमारे सी विकल्प में है, तो सी विकल्प इसका सही है। इस प्रश्न में चार राशियां दी गई हैं, पच्चीस पच्चीस पच्चीस, यानी राशियों के आंकिक मान सेम है, लेकिन उनका जो यूनिट है, इकाई है, वो अलग अलग है। इनमें देखना है सबसे बड़ा कौन सा है। तो ये ग्राम है, जी एम ग्राम होता है, एम जी मिलीग्राम होता है, के जी किलोग्राम होता है और डी जी डेकाग्राम। तो इनमें जो यूनिट है, इनमें सबसे बड़ा यूनिट है हमारा किलोग्राम। तो पच्चीस किलोग्राम जो है वो इन सब में बड़ी है, तो सी विकल्प इसका सही है। कितने महीनों में इकतीस दिन होते हैं? तो ये कुछ महीने ऐसे हैं जिनमें तीस दिन है और कुछ महीनों में इकतीस दिन है, और एक जो फरवरी उनमें अट्ठाईस या उनतीस दिन होते हैं। तो ऐसे महीने कितने हैं जिनके इकतीस दिन होते हैं? वो ऐसे महीने सात हैं, तो डी विकल्प इसका सही है। छिहत्तरवां प्रश्न है, रहमान ने एक जोड़ी जूते पाँच सौ रुपये में खरीदे और छः सौ रुपये में बेच दिए, रहमान का लाभ या हानि बताइए। यानी इतने में पाँच सौ में खरीदे हैं तो ये क्रय मूल्य है, और छः सौ रुपये क्या है? विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य अगर ज़्यादा है, क्रय मूल्य कम है, तो फिर उसमें लाभ होता है। लाभ कितना होगा? छः सौ में से पाँच सौ हटा देंगे, सौ रुपये। तो ये सौ रुपये उसे लाभ हुए हैं, तो ये बी विकल्प इसका सही है।
पाई चार्ट कहलाता है, यानी पाई चार्ट जो है उसका दूसरा नाम है वृत्त ग्राफ, तो बी विकल्प इसका भी सही है। इस प्रश्न में ये पूछा गया है कि इसमें चार सन दी गई हैं, वर्ष दिए गए हैं, तो इनमें लीप वर्ष कौन सा है? तो लीप वर्ष के लिए हम अंत के दो अंकों, जो अंक हमारे दिए गए हैं इकाई दहाई के, उन अंकों को देखेंगे। चार से डिवाइड है वही लीप वर्ष होगा। तो ये है 2020, 20 जो है लास्ट के दो अंक हैं इकाई दहाई के, ये चार से डिवाइडेड है, तो फिर ये लीप वर्ष होगा 2020, तो डी विकल्प इसका सही है। ये प्रश्न है सात और एक बटे नौ के पारस्परिक योग का जोड़ क्या है, यानी गुणात्मक प्रतिलोम। तो ये होगा गुणात्मक सात का गुणात्मक प्रतिलोम एक बटे सात, और एक बटे नौ का ये उल्टा हो जाता है तो ये नौ हो जाएगा। तो अब इसका हम जोड़ेंगे तो कितना आएगा, एक एक कम एक, सात निम तिरसठ बटे सात एक कम सात, तो यह आ जाएगा चौंसठ बटे सात। एक का हम गुणा कर देंगे इन दोनों में तो यह आ जाएगा एक बटे सात, सात गुणा करेंगे सात निम तिरसठ, सात कम सात, तिरसठ सात आ जाएगा। ये आपस में अंश जुड़ जाएंगे तो ये आ जाएगा चौंसठ बटे सात। तो चौंसठ बटे सात हमारा डी विकल्प में है, तो इसका भी डी विकल्प सही है। सात के पहले सात गुणकों का औसत क्या है? तो सात के पहले सात गुणक निकाल लेते हैं, तो सात का पहला गुणक सात होगा, उसके बाद चौदह, फिर इक्कीस, उसके बाद अट्ठाईस। सात का पहाड़ा पढ़ते चले जाएं, हमारे इसके सात के गुणक आते चले जाएंगे। तो ये हो गए एक दो तीन चार पाँच छः सात। इनका औसत निकालना है। औसत होता है इन सभी गुणकों को जोड़ के, सात गुणक हैं तो सात का ही हम भाग दे देंगे तो इसका ये औसत आ जाएगा। अब इनको जोड़ लेते हैं, चौदह और सात इक्कीस हो गए, इक्कीस इक्कीस बयालीस हो गए। बयालीस में अगर अट्ठाईस जोड़ दें तो आ जाएगा हमारा सत्तर। अब पैंतीस जोड़ देंगे तो ये एक सौ पाँच हो जाएगा। एक सौ पाँच में बयालीस जोड़ें तो ये एक सौ सैंतालीस हो जाएगा। और एक सौ सैंतालीस में उनचास अगर जोड़ दें और इनका भाग दे दें सात का, तो हमारा आंसर आ जाएगा नौ सात सोलह, चार चार आठ और एक नौ, और एक हासिल हमारा नहीं है तो एक का एक आ जाएगा। तो सात का हम अगर भाग दें तो सात दूनी चौदह, यहाँ रहेंगे पाँच, सात अट्ठे छप्पन, जी कितना आ जाएगा अट्ठाईस।
और अट्ठाईस है हमारे बी विकल्प में, तो बी विकल्प इसका सही है। अगर 222 गुणा बाईस बराबर चार हज़ार आठ सौ चौरासी है तो 222 बराबर कितना होगा? तो इसका मतलब है 222 बराबर, यानी इसको हम इसको इधर अगर लेके आए तो 222 बराबर आ जाएगा। तो ये है 222 इधर रह गया, ये गुणा में है तो और इसको इधर पक्षांतर करके लाएंगे तो ये भाग में आ जाएगा, तो ये आ जाएगा चार हज़ार आठ सौ चौरासी भागित बाईस, तो ये होगा 222 के बराबर। तो 222 बराबर कितना आया है? चार हज़ार आठ सौ चौरासी भागित बाईस, तो ये हमारा सी विकल्प सही है। सरलतम रूप में तीन बटे नौ क्या होगा? तीन बटे नौ का सरलतम रूप में निकालना है तो तीन बटे नौ ये लिखा हुआ है, इसमें तीन का भाग जा रहा है दोनों में, तो तीन का भाग दे देंगे तो यही सरलतम रूप आ जाएगा। तीन का भाग तीन में देंगे एक बार चला जाएगा, तीन का भाग नौ में देंगे तीन बार जाएगा, तो ये आया है एक बटे तीन, यही तीन बटे नौ का सरलतम रूप है। तो एक बटे तीन है बी विकल्प में, तो बी विकल्प इसका सही है। समीकरण में के का मान क्या है? अगर समीकरण क्या है के प्लस उनतीस बराबर इक्यासी, तो यहाँ के की वैल्यू क्या होगी? इसका मतलब ये है उनतीस में कितना जोड़ा ताकि ये इक्यासी हुआ है, तो वही के का मान होगा जिसका हम कितना निकाल रहे हैं। उनतीस में कितना जोड़ें कि इक्यासी हो जाए, इसके लिए इक्यासी में से उनतीस को घटा देंगे तो वही संख्या हमारी आ जाएगी। ग्यारह हो जाएंगे, यहाँ पर ढाई ले लेंगे तो दो बचेंगे, ये रहेंगे सात में से दो गए पाँच, तो ये आया है हमारा बावन। अगर बावन को हम यहाँ पर बावन और उनतीस को जोड़ दें तो यही हमारा इक्यासी हो रहा है, तो यही के की वैल्यू होगी। तो बावन है हमारा बी विकल्प में, तो बी विकल्प इसका सही है। इस प्रश्न में एक संख्या दी गई है पाँच लाख चौरासी हजार तीन सौ छप्पन की। इस संख्या में पाँच के स्थानीय मानों का योग क्या होगा, यानी इसके स्थानीय मान निकालें। ये हमारी संख्या दी गई है, पाँच दो जगह है, ढाई के स्थान पर है और लाख के स्थान पर है, तो इनको अलग अलग हम पाँच का स्थानीय मान निकालें, इस पाँच का स्थानीय मान उनको फिर जोड़ें, तब जो आंसर आएगा वही हमारे बताना है कि योग क्या होगा। तो इसके लिए हमें बहुत आसानी है, क्या करना है, पाँच जहाँ है पाँच ही रखना है, जिस पाँच के अलावा जितने भी अंक दिए गए उनकी जगह जीरो कर दें। आठ की जगह जीरो, चार की जगह जीरो, तीन की जगह जीरो, पाँच पाँच ही रखेंगे, छः की जगह जीरो, तो ये होगा हमारे पाँच का स्थानीय मान, दोनों को निकाल के जोड़ने से जो आएगा वो, तो ये पाँच लाख पचासी हो जाएगा हमारा, पाँच लाख पचासी ये है बी विकल्प में, तो बी विकल्प इसका सही है। यह है पचासीवां सवाल और इस प्रश्न पत्र का आखिरी सवाल है दशमलव में। ये जो दिया गया एक बटे दस, ग्यारह बटे सौ, एक सौ ग्यारह बटे हजार का क्या मूल्य है, यानी इसको दशमलव में इसको जोड़ेंगे तो कितना आएगा। तो दशमलव में इसका मूल्य निकालना है तो पहले इसको हम दशमलव में लिखें तो नीचे है दस, दस का हम दशमलव में एक को बदलेंगे तो ये एक अंक के बाद दशमलव आ जाएगा, तो ये आ जाएगा जीरो दशमलव एक।
अब ग्यारह है ऊपर, सौ नीचे है तो दो के बाद दशमलव आ जाएगा, तो ये आएगा दशमलव एक एक ज़ीरो और अगले लेंगे। इसी तरीके से ये हज़ार है नीचे तो इसलिए तीन अंकों के बाद दशमलव आ जाएगा, तो इसमें दशमलव एक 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 ज़ीरो दशमलव एक एक। अब इन तीन, ये तीनों ही संख्या ये भिन्न दी गई हैं, इनको हमने दशमलव में बदल दिया। अब इसको जोड़ देंगे, वही इन तीनों का दशमलव में योग आ जाएगा। तो ये हमारा दशमलव एक एक एक, ये तीन हो गए, एक एक दो हो गए और ये एक अकेला रहा, यहाँ ज़ीरो रहा। तो ये हमारा उत्तर आ गया है दशमलव में ज़ीरो दशमलव तीन दो एक, ज़ीरो दशमलव तीन दो एक ये है सी विकल्प में, तो सी विकल्प इसका सही है। इसी तरीके से वीडियो हमारे आपके आप तक पहुंचते रहे, यानी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे, इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर पसंद आया हो तो लाइक करें। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुल हैं इसकी गुलसितां हमारा।